बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। Welcome to my YouTube channel. उम्मीद है कि आप तमाम भी खैरियत से होंगे। आज मैं spicy tandoori pomfret fish बनाती हूँ, वो भी मेरे स्टाइल से। इसके लिए चाहिए ज़ीरा एक टेबलस्पून, जायफल और स्टार एक टेबलस्पून, Pepper एक टीस्पून, लौंग तीन या चार, Cinnamon एक पीस। और धनिया एक टेबलस्पून, kasuri Methi एक टेबलस्पून। ये तमाम चीज़ें को हम मीडियम लो फ्लेम पर रखकर इसको भून लेते हैं। थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हम भून लेते हैं। हाई फ्लेम पर रखें तो ज़्यादा जल जाएगा, इसके लिए लो फ्लेम पर रखकर हम थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भून लेते हैं। देखिए भूनने के वक्त ही ये बहुत ही खुशबू आ रहा है। इस तरह मसाला हम फ्राई करके डालने से फ़िश बहुत टेस्टी से होगा। अब हम एक मिक्सर जार में दो हरी मिर्च लेते हैं, जो हम रोस्ट करके मसाला रखे थे। ठंडा होने के बाद मिक्सर जार में डाल लेते हैं। इसमें ऐड करती हूँ हस्बे ज़रूरत नमक और Lemon juice, एक Lemon juice करके इसमें ऐड करती हूँ। और Red Chilly Powder एक tablespoon, Kashmiri red chilli powder डाली हूँ और हल्दी पाउडर एक टीस्पून। और इसको ढककर अच्छा एक पेस्ट बना लेती हूँ। पेस्ट बना ली हूँ। अब मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। ये तमाम मसाले को बाउल में निकाल दी। अब मैं इसमें ऐड करती हूँ Tandoori Masala दो tablespoon.
और इसमें ऐड करती हूँ Zeera पाउडर एक टीस्पून। ऑलरेडी हम मसाला भूनने पर भी Zeera ऐड करे थे, इसके लिए एक टीस्पून अब मैं ऐड करती हूँ। और इसमें ऐड करती हूँ GingerGarlic paste एक टीस्पून इसमें ऐड करती हूँ। और इसमें ऐड करती हूँ Chana Dal Powder 2 tablespoon. ये बाइंडिंग के लिए मैं 2 tablespoon ऐड करती हूँ। अब मैं Aam chur Powder एक टीस्पून, Garam Masala एक टीस्पून इसमें ऐड करती हूँ और Oil 2 tablespoon इसमें डालती हूँ। ऑयल ऐड करने के बाद ये तमाम मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। अच्छी तरह मिक्स करके एक पेस्ट के शेप में बना ली हूँ। अब मैं ये Pomfret Fish में ये Tandoori Masala अप्लाई करती हूँ। इस फ़िश में दोनों साइड और अंदर के साइड्स भी ये मसाला अच्छी तरह जो कट लगाई हूँ उसके अंदर भी लगाती हूँ, क्योंकि पकने के बाद ये बहुत ही जूसी से होगा और मसाला भी अंदर तक अच्छी तरह जाएगा। इस तरह से मैं कट लगा ली हूँ और मसाले को अंदर भी मैं लगा लेती हूँ और दूसरे दूसरे साइड्स भी इस मसाले को अच्छी तरह अप्लाई करती हूँ और जो कट किए हैं उसके अंदर भी हम लगा लेती हूँ। इस तरह लगाकर 2 घंटे के लिए इसको रेस्ट में रख देती हूँ। रेस्ट में रखने के बाद हम इसको तंदूर करेंगे। ये होममेड तंदूर है, इसमें रखकर हम फ़िश को तंदूर कर लेते हैं। इसको दोनों साइड्स ऑयल थोड़ा थोड़ा करके अप्लाई करके इसको दोनों साइड्स अच्छी तरह से पका लेती हैं और दूसरे साइड्स भी टर्न करके इसको तंदूर के लिए रख दी हूँ। अब हमारा spicy tandoori pomfret fish तैयार हो गया।
और इसको गार्निश करी हूँ ऑनियन और टमाटो स्लाइस से। आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो फ़ौरन रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें, बेल आइकन को भी हिट करें और मेरी मोटिवेशन के लिए लाइक के बटन को हिट करें। अपनी दुआओं में मुझे याद करें, मैं भी अपनी दुआओं में तो आप तमाम को याद करती हूँ। इंशाअल्लाह एक न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।